ओम शांति। आज 21 मार्च 2023 है। आज हम जानेंगे हिम्मतवान बनने की युक्ति क्या है और उस हिम्मत के आधार से बाबा हमें कैसे मदद देते हैं, इस बात को आज के Slogan के द्वारा जानेंगे। सदा हिम्मतवान बनो और सर्व को हिम्मत दिलाओ तो परमात्म मदद मिलती रहेगी। हिम्मते बच्चे मददे बाप, ये बाप दादा का हम बच्चों के प्रति वायदा भी है, तो इस संगम युग का हम बच्चों के लिए वर्षा भी है। हम बच्चों ने बाप दादा का बनते ही जो हिम्मत का कदम उठाया, उन हिम्मत के कदम से बाबा ने कई गुना पदम गुना मदद देते रहे। तो हिम्मतवान बनना या हिम्मत का कदम उठाना, इसका भावार्थ क्या है? हम कैसे हिम्मत का कदम उठा सकते हैं, क्या विधि है इसकी? आइए इस बात को हम स्पष्ट रूप से जानेंगे, पूरी तरह से गहराई में जाकर के जानेंगे। 87 की एक अव्यक्त मुरली में बाप दादा ने कहा है कि ब्राह्मण जन्म लेते ही बच्चों ने जो पहला हिम्मत का कदम उठाया है वो सबसे श्रेष्ठ हिम्मत का कदम है, जो असंभव को भी संभव करके दिखाया है। और वो हिम्मत का कदम है संपूर्ण पवित्र जीवन की धारणा, पवित्रता की विशेषता की धारणा। तो कैसे उठाया हिम्मत का कदम? बाबा ने इस बात को बहुत सहज शब्दों से स्पष्ट किया। बाबा ने कहा, दृढ़ संकल्प का हिम्मत उठाया, दृढ़ संकल्प रखा कि मुझे ही पवित्र बनना है। तो हिम्मतवान बनने का भावार्थ ही है कि संकल्पों में शक्ति भरना, मुझे ही करना है, मुझे परिवर्तन करना है, मैं ही कर सकती हूँ, मैं नहीं करूँगी तो और कौन करेगा। ये संकल्पों में शक्ति भरना, इसको कहा जाता है हिम्मतवान बनना। और शक्ति भर के अपना कदम आगे उठाना उस संकल्प की ओर, इसको कहा जाता है हिम्मत का एक कदम उठाना। फिर बाबा ने उसे और आगे बढ़ाते हुए कहा कि जब बच्चों ने हिम्मत का कदम उठाया तो बाप दादा ने भी मदद के पदम गुणा मदद बाबा ने दी। तो किस प्रकार से बाबा ने मदद दी? बाबा ने समर्थ स्मृति का समर्थी दिलाया। यही स्मृति दिलाया कि बच्चे, तुम्हारा आदि और अनादि स्वरूप ही पवित्र थी, तुम पहले से ही पवित्र हो, तुम्हारा निजी धर्म ही पवित्रता है। तुम पहले भी पवित्र बने थे, अब फिर से पवित्र बन रहे हो। ये रिपीटेशन हो रहा है, कोई नई बात नहीं है। तुम हो ही पवित्र आत्मा। ये स्मृति हम बच्चों को बार बार दिलाया और इस स्मृति से समर्थी की मदद बाप दादा द्वारा प्राप्त हुआ। तो ये बाबा का पदम गुना मदद हम बच्चों को प्राप्त होता है। तो इसीलिए यदि हमारे मन के अंदर कोई कमज़ोर संकल्प चल रहा है, उस कमज़ोर संकल्प को परिवर्तन कर शक्ति भरे और शक्ति अर्थात हिम्मत के संकल्प को दृढ़ करे तो बाबा का पदम गुना मदद सदा मिलता रहेगा। हमारे अंदर हिम्मत है तो दूसरों को भी हम हिम्मत दिला सकते हैं। अगर हमारे अंदर हिम्मत नहीं है तो दूसरों को भी कमज़ोर बनाने के निमित्त हम स्वयं बन जाते हैं। तो इस बात का हम सारा दिन चेक करें। ओम शांति।